लेहरों से डर कर नौका पार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती तो कैसे आप सब एक वार वापस स्वागत है आपके अपने प्यारे आपका अपना फ्रेंड आपका मेंट और आपका साथ थी कुनाल इस साइट और आज करने वाले हम बच्चों बिल्कुल सही बाते भाई नौका के उपर तो नहीं सवार होने वाले लेकिन एक मजबूत जजबे के साथ एक टॉपिक को 30 मिनेट के अंदर बच्चों रिवाइज जरूर से करने वाले जी हां तो बच्चे आज हम करेंगे मिनरल्स और इनल्जी रिसोर्स हमारे इस ओन गोइंग बाइंड माप सीरीज के अंदर तो बच्चा बाटी फड़ा बच्चे अपने कॉपी पेन लेकर आ जाओ जल्दी से कॉमेंट सेक्शन में सारे वेंजर्स अस करते हुए शुरू करते हैं भाहे हमारा आज का टॉपिक दाड़स मिनरल सान एनल्जी रिसोर्स ठीक है चले तो क्या क्या गवर करने वाले बच्चों लोग पहले नंबर पे मिनरल उनके क्लासिफिकेशन बटालिक नॉन-मेटालिक मिनरल्स कन्वेंशन इनल्जी रिसोर्स ठीक है चलिए तो अगर आपसे बात की जाएगी सर मिनरल क्या है तो बटा अगर कभी आपने तूट पेस किया हो यानि करते ही होगे रोज सुबह उटकर के नहीं करोगे तो घर वाले तो करवाही देंगे है ना और नहीं करोगे तो जब बाहर जाओगे तो गंदा-गंदा स्मेल आएगा मुह से समझ लो नुकसान तुम्हारा ही है है कि नहीं तो बच्छे उस टूथ पेस्ट के अंदर आपके दांट को साफ करने के लिए कुछ सब्स्टांस जाले जाते है ना जिसमें से एक फ्लॉराइड करके भी है तो बच्छे मिनरल क्या है मिनरल कुल मिला कर के नेचर में मिलने वाला एक सब्स्टेंस है ठीक है जो जनरली पाया जाता है रॉक्स के साथ यानि रॉक्स क्या होते है पत्थर के बहुत बड़े बड़े टुकडे ठीक है अलग अलग प्रॉपर्टी होती जिनकी और इन मिनरल का यूट्रलाइजेशन करके बहुत सारे क काम करते हैं ठीक है और संसकारी भाषा में अगर डिफाइन किया जाए तो मिनरल क्या है बिटा मिनरल इट्स डिफाइंड आस और होमोजीनियस नाच्रली अकरिंग सब्स्टांस यानि नाच्रल नेचर में प्राकृतिक रूप से अकर करने वाली कोई भी ऐसी चीज जिसका है एक definite internal structure है है ना तो बच्चों जो हमारे मिनरल्स हैं वह बहुत सारे अलग-अलग forms में पाई जाते हैं कुछ बहुत हाड होते हैं और कुछ आपके बहुत सौट मिनरल्स होते हैं जब हम बच्चों बात करते हैं मिनरल्स को classify करने की तो हम तीन तरीके से मिनरल्स क्लासिफ का मतलब हो गया बच्चे इसमें iron content नहीं है और precious का मतलब हो गया हीरे जवारात वाले मिनरल्स यानि की वही गोल्ड और सिल्वर के हार जो आपकी मम्मी को बहुत प्यारे हैं है कि नहीं यारी गोल्ड शिल्वर डाइमंड वगेरा ठीक है चले नॉन मेटालिक अगर मैं बा हो गया तो इस सारे की सारे काउंट होते हैं हमारे energy minerals में चलो बच्चो आगे बात करें अगर बच्चे occurrence of minerals अब सवाल यह उठता है कि सार minerals कहां पाए जाते हैं तो बच्चे minerals जिस चीज से extract किया जाता है उसको हम कहते हैं और ठीक है यह अक्षेकुमार वाला तेरी और नही रहा है यानि वह रोक्स को पत्थल जिससे मिन्रल्स को extract करते हैं वह कहलाते हैं बच्चे उसके ores ठीक है तो जनरली आपको कोई लुकली भी मिन्रल हो सकता है कुछ और मिन्रल के साथ मिच्छिर के फॉर्म में मिले कॉमबशे के फ bear olmaz हमा लोग क। क्या करते हैं इन और से मिन्रल इसको निकालते हैं उसको रिफारीत करते हैं एक बढ़े सक अब अलग अलग यह सवालै इंपोर्टेंट है यह इसलिए इंपोर्टेंट है क्योंकि तीन और पांच नंबर में यहां से क्वेशन मनता है कहता है कि मिनरल्स है कौन-कौन से फॉर्म में अकर करते हैं ठीक है तो अगर आप इग्रियस और चलिए अगला सवाल देखें बच्चों अगला पॉइंट देखते हैं इन मोस्केस यह तफ फॉर्म होते हैं जब आपका मॉल्टें मेटीरियल या फिर गैसे जो मेटीरियल होता है बच्चे यह क्या करता है यह अर्थ के नीचे रहता है बहुत सिंपल है और सर्फेस की नीच स्टाट हो SARAH GO ुड अंघंक करेगा और ox warm करेगा रइट फिर इने रोक Gal two blue simply आपको यह मिनरल स्मिStaat अघए इससे टेन हो गया पर होगया जिंक हो गया लेड होगया यह अपको इसी तरीके से मिलते हैं अगिनिये से मिन एं मेũामोर्फिक रोख जीए चले आगे बात करते ह की एक स्पैशालिटी है यहां पर यह जो रॉक्स होती है आपकी लेयर में मिलती है राइट तो सेडिमेंटरी रॉक्स में आपको बहुत सारे टाइप को बिनेवल्स मिल जाते हैं यह यह आपकी रॉक्स कैसे बनी है इसका बहुत सिंपल तरीका है देखिए क्या हुआ ओवा पीरिट ओफ टाइम महुत सारे सालों के के दौरान जो आपके प्लांस आनिमल से ठीक जब बच्छी डेड हुए है ना यारी जब डेड होए जब डिकंपोज होना स्टार्ट हुए सड़ना स्टार्ट हुए तो एक की ऊपर एक की ऊपर एक दिर दिर करके पाई लप होते ग बच्छी यह convert हुए है आपके rocks में ठीक है तो आप देखेंगे sedimentary layers के अंदर sedimentary rocks है generally वो layers form में आपको provide होताती है या फिर मिल जाती है ठीक है so coal हो गया या फिर iron हो गया यह बहुत अच्छे example है यहां पर उन minerals के जो आपके sedimentary rocks में पाए जाते हैं ठीक है इन में से कुछ ऐसे भी rocks है बच्छे जहां पर minerals मिलते हैं because of evaporation अब जैसे देखें बहुत बार आप देखोगे तो salt water lakes के बारे में आपने सुना होगा ठीक है salt water lakes में क्या होता है बच्छे जब पानी वो अपरेट rocks ठीक है इसके अलावा अगर हम बात करें residue of weather material कई बार ऐसा होता है कि जो रॉक है हमारी यानि जो बड़ा पत्थर है वो बच्छे वेदर होता जाता है वेदर का मतलब होता है टूटता है टूटके कंपोज होता है टीक होता है तो कुछ हिस्सा उसमें से बचे जाता है ठीक है तो उस हिस्से से भी कई बार हमको मिनरल मिल जाते हैं ठीक है अलूवयल एरिया डूवयल वाले एरिया में आपको मिलेंगे चीक है खासकर जैसे कि आपके हिल्ट हो गए उनके बेस पे या फिर वाली हो गई उसके सतों पे उसके फ्लोर्स पे तो ऐसे डिपॉजट को हम प्लेसर डिपॉजट कहते हैं तो बचे बहुत सिंपल सी बात है ए और खासकर ऐसे में बनाद को पानीने करोड नहीं किया मुझा यह तो此रा फ्लचल फ्लेसा लिपोजित्स कहते हैं यह व्क और चैन एंदर बेंसे सारे मिनिलते हैं vogdy को आफर आप में इंको कई बार Nasirm और कई बार इतना इजी भी नहीं होता हाला कि एक बहुत अच्छा एक्जामपल है हमारा मांगनीज नीडिल्स तो आपने यह भी पढ़ा था चाट्टर वन में वह बहुत जादा बिलॉंग करती है वहां के ट्राइवल ग्रूप्स को तो जो वहां के लोकल लोगे खासका जोवाई और चेरा पुंजी के अंदर वो क्या करते हैं इन मिनरल्स को एक लंबी टनल खोद करके घरवालों के मदद से हेल्प से निकालने का ट्राइब करते हैं अ अलगी जो मारा इंजीटी है ताट इस नाशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल उसने ऐसी किसी भी अक्टिविटी को इलीगल डिकलेर कर दिया है और बोला है कि ऐसी अक्टिविटी इसको बंद किया जाए फिर अगर बच्चे आप लोग थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे चार्टर में तो हमको देखने को मिलता है कि भारत के अंदर कौन कौन से मिनरल्स आपको मिलते हैं अगर इंडिया की बात करें बच्चे इंडिया में आपको बहुत वराइटी के मिनरल्स मिल जाएंगे अगर हम बात करें भारत के नॉर्डन प्लेंस की तो यहां पर इकॉनमिक मिनरल्स तो नहीं है लेकिन अग्रिकल्चर के रिस्पेक्ट से काफी अच्छा एरिया है तो इसी तरीके से भारत के अलग-अलग पार्ट में आपको अलग-अलग मिनरल्स मिल जाते है और इन मिनरल्स के साथ सथ बच्चों लेकिन डिसकर जो डिस्ट्रिब्यूशन है कि कहां पर कितना अवेलेबल है यह काफी डिफर करता है एक चोटा सा अडिशन पार्ट आपक आउन नियस रोक्त में मिलते हैं और 9 म्यटाली के अगर आम बात करेंगे तो जनली मिलते सेडिमेंट्री रोगस में बचालिक मिनरल जरनली हार्ट होते है और इनका खुद का एक शाइन होता प्रट अग्छोडा सा नितल निकरत करते हैं अगर अगर आध करते हैं पिरस मिन सबसे पहली बात करेंगे आरेन brief यहां पर मिल जाता है पहला है कि यहां पर best quality of iron ore माना जाता है उसका reason क्यों है क्योंकि यहां पर मिल जाता है आपको बच्चों ठीक है वना तो best quality of iron ore क्योंकि यहां पर मिल जाता है आपको 60-70% pure iron कहां पर मिलेगा ऐसा और आपको उडिचा जारकंच करनाटिका और महरास्ट्रा ठीके मागनिटाइड के अगरन बात करें मागनिटाइडLes च्प्टि और आपको आईडन मिल जाता है इसके पासromagn considers आपको फॉल परपर्टीझे बच्चौं आपको मिल जाएगा मागनेटाइट और सबसे लो क्वालिटी का कोर और आता है आपका लिमोनाइट लिमोनाइट में जो आयरेन कॉंटेंट है उसको येलो ब्राउन कलर का आपको और मिलेगा मैक्सिमम आपको मिलता है हिली रीजन में से गड़वाल रीजन हो गया हाँ पहले आजाता है हमारा ओजे बेल्ट ठीक है उज्योड कर सकते हो यह आपको को जबेंट हो गया यह आपका डीबी सी या दबंग भोझपुरी चैनल बेल्ट कर लो इसको यह तम खदरनाँ दबंग भोझपुरी चैनल आता दम बड़ा फेमस ठीक है तो जो जहां सब् में पक्का बदाम में कहां परती बच्छों मयूर भंज और केंदुजल डिस्ट्रिक्ट ठीक है साधी साथ अगर सिंग्मम डिस्ट्रिक्ट की बार करें जार्खट की तो यहां पर भी आपको हमेटाइट और मिल जाता है इन दो जगों पे कौन कौन से जगों पे ताट इस ग और महाराष्ट्रा ठीक है चलिए अब यहां पर हाई क्वालिटी आपको हमेटाइट ओर मिल जाता है कहां पर बच्छे बैलाडेला हिल्स के अंदर जो की बस्तर डिस्ट्रिक्ट में पाया जाता है ठीक है यहां पर 14 डिपॉजट से आपके सूपर हाई ग्रेट क्वालिट ठीक है बच्छों तो यह भी आपका एक वन नंबर का कोश्चन बढ़िया तरीके से बन जाता है कि आयरेन ओर को इन माइन से कहां इस्पोर्ट किया जाता है जापान और साउथ कोरिया ठीक है और कौन से पोड़ के थू बाइब विशाखा बटनम पोड आगे अगर देखे आपना बच्छे बाइब अ बैसी इसवाल टी मतलब है बलारी चित्र दुर्वमंगाट कर रहा होगा मुझे पता है लेकिन भी मज़दार है समझ रहा हूँ ठीक है तो बहूँ यह बेल्ट लाई करती आपकी करनाटिका में और इसके पास काफी बढ़िया आरेन और तो नि सब्सक्राइब करें यहां से बाहर एक्सपोर्ट किया जाता है ठीक है इसके बाद अगर हम बात करें इसको बड़े अच्छे तरीके से मारमगाव पोर्ट के द्वारा जो है ट्रांसपोर्ट कर दिया जाता है यानिके एक्सपोर्ट कर दिया था ठीक है चलो तो आगे बात करते हैं बचें मांगनीज का चुप्रडक्शन थे मांगनीज का यूजज है वह स्टील बनाने के लिए और फेरो मंगनी इस तो अलॉई बनाने के लिए यूज किया जाता है अगर हम बात करीब करीब 10 किलो मांगनीज की जरूवत आपको पड़ेगी अगर आपको वन टन स्टील बनाना है तो 10 kg of मांगनीज विल बी रिकॉइड तो प्रडूस वन टन अव स्टील इसके लाव मांगनीज का यूज कहां किया जात अतलब जिसमें iron content आपको available नहीं होता लेकिन फिर भी यह काफी important minerals है जैसे lead हो गया zinc हो गया copper हो गया बॉक्साइट हो गया जो एक ही करके चो most important है उसके हम लोग यहां पर यूज पढ़ेंगे स्राट करते हैं हमारे copper से बच्छे copper का एक एडवांटेज है कि बच्छे heat and electricity का अच्छा conductor है साधी साथ इसको sheets में भी आप बीट कर सकते हैं और इसके wire यानी तार भी बना सकते है इसलिए electrical industry में इसका usage बहुत जादा बढ़ जाता है इसके अलावा अगर हम बात करें जो ब distribution भी पूच सकता है moving on further maps boxside boxside बच्छे boxside से आप aluminium जो है कही नहीं कहीं निकालते हैं और aluminium being a very light weighted metal जो है वह mineral आप कह सकते हैं बहुत सारे usage है उसके बरतन बनते हैं aircraft airplane के parts बनाने में काम आता है तो boxside deposits are formed by decomposition of wide variety of rocks जो की aluminium silcates में रिच होती है जब आपकी बहुत सारी ऐसी पत् वह आपके बच्छे तूटते हैं weather होते हैं तब जाकर क्या आपको मिल पाते हैं आपके boxside deposits ठीक है तो aluminium obtain किया जाता है boxside से अगर आप से यह पूछ ले कि भाई aluminium का ओर क्या है तो boxside is the ore of aluminium aluminium के पास बच्छे अच्छा conductivity है great malleability again मैंने सेम चीज़ कही कि इसके आप तार बना सकते हो तार के साथ इसके आप sheets भी ड्रॉ कर सकते हो राइट तो major deposits कहां आपको मिलते हैं मिटा अमर कंटक फ्लाट्यू में मैकल हिल्स में या फिर आगर हम बात करें बिलासपूर कटनी वाले रीजन के अंदर ठीक है तो यह आपके major boxside deposits हैं important है कई बार इससे regarding question आता है explain the properties and distribution of aluminium ठीक है चली आगे बात करते हैं बच्छो ना अगर आप boxside distribution की बात करेंगे तो major states में देखे तो 65% जो है आपका Odisha produce करता है 10% जारखन produce करता है 9% आपका गुजरात produce करता है 6% चत्यसगर महराश्या 6% और आपका MP 3% तो major producers है और सबसे major के गरम बात करें तो Odisha is the leading producer देन वी हाब बच्छो था नॉन मटालिक विन्वल्स लाइक माइका स्पेशालिटी यह है बच्छे माइका शॉर्ट शॉर्ट तीन नंबर का कोश्चन है जो एक्जाम में बहुत बार पूछा गया है ठीक है तो माइका के गरम बात करें माइका कॉप फिंशीट पतली स्टाक कर दोगे तो सिर्फ इतनी मों टाई आपको मिलेगी टोटल ठीक है फिर अगर हम बात करें माइका क्लियर हो सकता है ब्लाक कलर हो सकता है ग्रीन हो सकता है यह रहां सकता है अब इसकी इतनी बढ़िया डाइलेक्रिक च्रेंथ आफ लो पावर लॉस फाक्तर है आ इस insulating properties हैं जिसके चलते बच्छो की माइका जो है one of the most important mineral है with respect to electronic industries तेरे अगर हम बात करें बच्छे माइका की distribution की तो माइका आपको majorly मिलता है छोटा नापपूर वाले प्लाटियो वाले में या फिर अगर हम बात करें को धर्मा हजारी बाग वाली जो बेल्ट जार्खंट की वह लीडिंग तहां पर आपका calcium carbonate present है ठीक है calcium carbonate present है या फिर magnesium carbonate present है तो वहां पर आपको बच्छे limestone देखने को मिलता है limestone basic raw material आपके cement industry के लिए राइट साथी जाद अगर हम बात करें limestone के production की तो आप देखो कि जो largest production है वह आपका आ रहा है राजस्थान से that is 20% followed by MP और अंदर प्रदेशास 13% तो आपको बच्छे in CRT का ही चार्ट है ठीक है तो leading producers में आप इसको consider कर सकते हैं आगे बात करते हैं बच्छों ठीक है जो workers माइन कर रहे होते हैं उनके आक नाक कान में जाता है इसके अलावा बच्छे जो आसपास के water resources है वह सारे के सारे बहुत ज्यादा हद तक हो जाते हैं राइट तरीके साब कह सकते हैं environmental pollution भी कॉस करता है और साथी साथ बच्छे जो आपका कह सकते हैं लोगों का health है उसको भी बहुत हद तक माइनिंग इंपार्ट करती है इसके अलावा कर नाशनल पार्क वाले एरिया में माइनिग हो रही है तो आपे नाच्रल वेजिटेशन और वाइल लाइफ को भी उतना ही ज्यादा नुकसान जेलने को मिलता है वह बात करें conservation की तो बहुत सिंपल सी बात है रीजन यहीं है कि हमोई conservation करने के क्यों ज़रू है क्योंकि minerals इतने कम है और हमने इतना ज्यादा उनको बच्चे कहीं न कहीं utilize कर डाला है कि हमारे पास अभी mineral wealth बची है वह अपने आप में बहुत कम है और बहुत सारी थोड़ी सी wealth है तो इस वेरी important कि अभी क्या है जितना over utilization कर रहे हैं करते हैं metals को पुराने metals को reuse कर सकते हैं so that अपने आने वाले future generations के लिए mineral resources को बचा के रख पाए सबसे पहली बात आती है कोल की कोल एक ऐसा combustible substance है ठीक एक तरीके साब कह सकते हो कि एक तरीके का पत्थर एक तरीके रोक जिसको आप जलाते हैं जैसे आप energy produce करते हैं ठीक है कोल के अंदर बच्चे कर तीन चाल चीज़े मेंली पाई जाती है पहला है carbon दूसा hydrogen तीसरा है oxygen और चौता है आपका nitrogen ठीक है तो carbon 60-90% hydrogen एक से 12% उसके बाद अगर हम बात करो oxygen की तो 2-20% nitrogen तो 1-3% साधी साथ इसमें कुछ amounts आपके phosphorus और sulfur के भी मिल जाते हैं formation की बात करें सेम तरीके का formation है बच्चे की बहुत सालों पहले क्या हुआ millions of years ago कि जो आपके animals से plants से जब यह मरने लगे तो यह सड़ने लगे बच्चे वो डेड हुए फिर decomposed हुए है ना तो under intense heat and pressure दीरे-दीरे करके यह लोग किसमें convert हो गए बच्चे आपके coal में राइट इस तरीके से आपका coal form हुआ था तेन अगर हम बात करें बच्चे कोल के अलगला qualities है पहला है आपका antreset hardest coal है shiny होता है काला होता है काले कलर का 90% carbon content है best quality of coal है ठीक है इसमें smoke बहुत कम reduce होता है बढ़िया तरीके से जलता है आपका high heating value यानि घर वगरे क्लिए अच्छा usage है से तो अगर हम बात करें carbon content की तो 50-80% carbon content इसमें मिल जाता है जिसमें जो steam वाला जो कोल होते है system produce की जाती हो best quality है household cold के अगर हम बात करें जो घर में use किया जाता है कोईला बच्छा खाना वाना बनाने के लिए ठीक है तो उसमें करीब 50-80% आपको coal का availability मिल जाएका carbon content मिल जाए तो iron and steel smelting industries में इसका usage बहुत किया जाता है बच्छे bituminous coal का lignite को brown coal भी कहते हैं बच्छे सबसे lowest quality of coal है carbon content 40% है इसमें moisture बहुत होता है और जो combustible matter है जलने वाला सबसान से वो काम होता है lignite तो यह हमारा था lignite बच्छे और फिर आता है हमारा पीट पीट आप इसको कई लकड़ी वाला कोईला भी कहते हैं पहला ऐसा बलब टाइप है जो आपको वूड जो है लकड़ी जब कोईले में convert हो रही है बच्छे इस transformation stage को यह आपके सामने प्रिजेंट करता है ठीक है इसके बाद कार्बन कॉंटेंट है वह बहुत काम है साथी साथ आप यह कह सकते है है कि फॉर्म हुआ है आपके decomposition प्लस carbonization process से तो इंडस्ट्रियल बात करें यहां फिर अगर हम बात करें with respect to domestic usage तो इसका यूजज बहुत लिमिटेड है ठीक है इसके बाद अगर हम बात करते हैं माय पास आ जाता है कोल का distribution भारत में दो तरीके deposit मिलते हैं आपको tertiary deposit और आप recent है गोणवाना सबसे पुराने हैं ठीक है तो भारत में आंथ्रा सेट के जो deposit से मचे वह काफी जादा कम मिलते हैं ठीक है अगर हम बात करें गोणवाना की करीब 98% coal result गोणवाना deposit से इसका benefit यह है कि इसमें sulfur phosphorus content ठीक ठाक मिल जाता है ठीक है steel plants में major इसका यूज क्या जाता ठीक है इसमें से यह जो तीन स्टेट से आपके बच्चे 4 by 5th of the total इंडिया का जो coal reserves है वो यह तीन स्टेट बनाते हैं 36 MP और महराश्ट्रा तो इमेजर आपके deposit से मिल जाते हैं लिगनाइट के deposit सापको मिल जाएंगे खासका तमिल नाडू में तमिल नाडू में जगे बढ इसने लिगनाइट कोल डिपोसित के लिए मुविंग ऑन फॉर्दर कोल के ड्वांटेज से यहें कि बच्चे बहुत सारे मशीनरी में इसको यूज किया जाता है थरमल पावल जनुरेट करने के लिए उसक्या जाता है हाला कि दिक्कत यह है कि इसके डिसद्वांटेज यह क्रूड ऑल कहते हैं गराश फॉर्म में स्काठीक इसको और सॉलीड फर्म में इसको ऐस्फाल्क टार पीच या फिर बिदुमेंड भी कहते हैं कहां मिलता है बच्चे सेडिमेंटरी रॉक्स के इंदर मिलेगा साथी साथ इसकी आपको घैसे भी मिल जाती है स्को अप नाच यानि ऐसे प्रोड़क्स जो कि आपके क्रूड ओल से जन्रेट हो रहे हैं डारेक्ट या डारेक्ट वेज में उसको भी जन्रेट करने के लिए बच्चों लोग यूज करते हैं ठीक है चलिए और पावल जन्रेशन के बाद हमने अल्लेडी डिसकस कर ली है तो डिसट्वांट यूज को अब करते हैं उसका यूज करते हैं आप गाडियां अगे चलाने वहां चाहिए और यूज इसका डमेस्टिक यादि घर में भी आप उटलाइस करते हैं खाना वगरा बनाने के लिए ठीक है जैन्व यह चलो इसी में थोड़ा सागे रहां लोग वड़ेंगे बच देखने को मिलते हैं अगर हम बात करें बच्छे नाच्रल गास पाइप्लाइंस की जो पहली पाइप्लाइन थी सारे एरिया को करेंट करती है और हमाला टार्गेट है इसको 34,000 किलो मेटर को भी पार कर दाना ठीक है फिर अगर हम बात करें बच्छे लेक्ट्रिसीटी की अपको बता है हम सब के लिए ज़रूरी है अगर आप आज के बिचल लेक्टर कर पार रहा हूं कि मैं आपको कुछ भ आपको थर्मल पावर हाइड़ोबावर का मतलब है जब आप पानी से बिचली बनाते हो खासकर जो डाम सगयरा कंस्ट करवाया जाते हैं बच्छो उसके थूरू क्या किया जाता है बिचली प्रदीश की आती है तूसरा आपका थर्मल पावर जो भारत की मैजॉरिटी आपका हाइड़ोबावर अब बात करते हैं बचे नॉन कामेशन सोर्सेज की यानि वो सोर्सेजिसका यूटलाइजेशन हम अभी नहीं कर रहें यह यह अल्टरनेटिव सोर्सेज है रीवल इन नेचर है ठीक है और जिसका यूज करके हम बहुत सारा इंवार्मेंट को यूजिए इंडिया लाइज इंट्रॉपिकल इंसर्प्राइज फिर फोटो वोल्टेक टेकनोलोजी क्या करता है बच्छे फोटो जॉप के सोलर सल्स होते हैं डारेक्ली सोलर पावर को अलेक्रिसिटी में कर देते हैं बहुत सारे बड़े-बड़े-बड़े सोलर पावर आपको भारत में मिल जाएंगे खासकर अगर बात करें बच्छे करनाटेक वाले रीजन में शक्ती स्थाल इसका बहुत अच्छा एक्जांपल है तो सोलर पावर का यूटलाइजेशन अभी हम लोग मुल्टिपल चीज़ों के लिए करें तेन अगर हम बात करें बच्छे लिए पावर की नुकले बार में क्या करते हैं जब किसी भी पतिकूलर मिन्राल के अटॉमिक त्यक्टर पर जल्टेक डिसमें चेंजेश करते हैं ठीक या तो उसको ब्रेक करें उसका फिजन करें तो जो भी अमाउंट होती है उतीका सब्सक्रेशन करके आप पावर generate कर सकते हो that is basically a nuclear power अब जैसे uranium and thorium जो कि हमारे radioactive elements है ठीक है यह आपको मिल जाते हैं जहारखंड या फिर अरावली regions of Rajasthan में अरावली की पहाड़ियों के आस-पास तो मुनाजेट sands of Kerala बच्चे यह भी काफी रिच्छ हैं आपके thorium deposits में राइट तो इडियो वेक्टिव elements को आप nuclear reaction को तुरू लेके जाते हैं उसका फिजन कराते हैं जिसके तुरू जब atoms break होते हैं बच्चे एक huge amount of energy release होता है और उस energy का utilization करके हैं power को produce करते हैं भारत के पास अगरा हम बात करें बच्चे आइडल पावर कि तो टाइडल पावर क्या होता है जो आपका ocean टाइट जहुंसर प्रोटेट करता है आपका electricity produce होता है तो तरहीं से बच्चे हाईट इड़ोटाइट की मदद से भी हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे अच्छे इर्यास की बात करूं तो आपका गल्फ ऑफ खामबट आ जाता है गल्फ ऑफ कच आ जाता है गुजरात में तो कि मेजर साइट से आपके टाइडल पावर प्रड़क्शन की फिर अगर में बात करों जियो थर्मल अनर्जी तो बच्छे जियो थर्मल कुछ नहीं है अर्थ के अंदर जो हीट ट्राप डे कई वार वहीट आपके रॉक्स तक आजाती है इंदा फॉर्म ऑफ स्टीम और स्टीम का यूज करके हम लोग क्या करते हैं बच्छे एलेक्ट्रिसिडी का प्रड़क्शन करते हैं तो यह कहलाता है आपका जियो थर्मल पावर फिर वह प्रड़क्शन करते हैं जिसके तुरू हम जियो थर्मल अनर्जी को हर्नेस कर रहें फिर अगरें बायो गैस की बात करें तो बच्छे बायो गैस बहुत सिंपल है यानि जितना भी अनिमल वेस्ट होता है उन सबको एक साथ एक जगे पिलाके प्लांट में जाकर हम डिकंप इस तरीके से बच्छे डूल बेनिफेट से और कहीं न कहीं काफी ज़्यादा प्रमोट किया जा रहा है तो इस तरीके से बात करें बच्छे तो कुल मिला कि आज का एक ही नारा है कि energy safe this energy produce कहने का मतलब यह है कि बच्छे हमारा responsibility भी बनता है कि हम भी अपने resources को बचाएं उ natural resources ठीक है चलो तो इसी उमीद के साथ इसी जजबे के साथ मुलाकात होगी आपसे नेक्स लेक्षर में नेक्स राप राउंड में तब तक के लिए हसते रहें बुश्कराते रहें और देखते रहें वीडियोज विद पी डवल्यू बबाए बच्छों टेक्यर झाल